नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मयंक और मैं आप सभी का आपके अपने TET BOOSTER परिवार में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो आज जो ये आप स्क्रीन पे पेपर देख रहे हैं, यह जो पेपर है सीटेट का है और सितंबर 2014 का है। तो आज इस वीडियो में हम जो है इसका जो पहला सेक्शन है यानी कि बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का, उसे जो है सॉल्व करने वाले हैं। और यह जो पेपर है प्राइमरी स्तर का है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को दबा लें। और आप यदि इस वीडियो के बारे में या फिर अपने दिल की बात कुछ भी कहना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे लिख सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का जो पहला प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा समर्थित होता है? जितना संभव हो उतनी आवृत्ति से संगत और सुयोजित परीक्षाओं का आयोजन करना। दूसरा ऑप्शन है उन गतिविधियों को प्रस्तुत करना जो पारंपरिक पद्धतियों को सुदृढ़ बनाती है। और तीसरा ऑप्शन है एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वाता-, वातावरण उपलब्ध कराना। और चौथा ऑप्शन है सहयोगात्मक की अपेक्षा व्यक्तिगत गतिविधियों पर अधिक ध्यान केंद्रित करना। तो यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध कराना, यह यहाँ पे सही ऑप्शन होगा। यह संज्ञानात्मक विकास में समर्थित है। आते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न है मानव विकास है। तो आपने जब भी अभिवृद्धि एवं विकास का चैप्टर पढ़ा होगा तो वहाँ पे आपने अभिवृद्धि और विकास में अंतर भी जरूर पढ़ा होगा। तो वहाँ पे बताया जाता है कि अभिवृद्धि जो होता है वो मात्रात्मक होता है, जबकि विकास जो होता है मात्रात्मक एवं गुणात्मक दोनों प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों, ये यहाँ पे सही होगा। यदि तीसरे प्रश्न पे आए तो तीसरा प्रश्न हमसे कह रहा है कि प्रकृति पोषण विवाद निम्न में से किससे संबंधित है। और हमारे पास ऑप्शंस दिए गए हैं आनुवांशिकी एवं वातावरण, व्यवहार एवं वातावरण, वातावरण एवं जीव विज्ञान, वातावरण एवं पालन पोषण। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है आप सभी लोग जान रहे हैं कि अनुवांशिकी एवं वातावरण यहाँ पे सही ऑप्शन है। आते हैं चौथे नंबर प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सा समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? स्वास्थ्य क्लब, परिवार, इको क्लब या फिर सार्वजनिक पुस्तकालय। तो आप देख रहे हैं स्वास्थ्य क्लब, परिवार और इको क्लब, यहाँ पे जो है व्यक्ति रहते हैं, म-, मतलब यहाँ पे जो व्यक-, व्यक्ति का समाजीकरण होता है वो विचारों के आदान प्रदान के माध्यम से, बातचीत के माध्यम से या फिर यूँ कह लीजिए कि संप्रेषण के माध्यम से होता है। तो ये सभी जो हैं सक्रिय एजेंसी हैं समाजीकरण की। जबकि जो चौथा ऑप्शन है सार्वजनिक पुस्तकालय, यह जो है निष्क्रिय एजेंसी होगी। तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा।
आते हैं पांचवें प्रश्न की तरफ। वाइगोत्स्की के सिद्धांत में विकास के निम्नलिखित में से कौन से पहलू की उपेक्षा होती है? तो पहला ऑप्शन है सामाजिक, दूसरा सांस्कृतिक, तीसरा जैविक और चौथा भाषाई। तो वाई वाइगोत्स्की ने जो सिद्धांत दिया था उसके अनुसार सांस्कृतिक, भाषाई और सामाजिक इन्हीं पर ज़्यादा बल दिया गया था। तो यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन होगा वो यहाँ पे करेक्ट होगा, इसी की यहाँ पे उपेक्षा की गई है। आते हैं छठे प्रश्न की तरफ। एक वर्ष तक के शिशु जब आंख, कान व हाथों से सोचते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? तो जब एक वर्ष तक बच्चा होगा तो जिन पियाजे की चार अवस्थाएं दी गई है तो वो जिसमें पढ़ेगा वही हमें टिक कर देना है, हमें ज़्यादा सोचना ही नहीं है। तो एक वर्ष का बच्चा किसके अंतर्गत आएगा? जीरो से दो वर्ष, जो कि जिन पियाजे की पहली विकास की अवस्था है, उसे इंद्रिय जनित अवस्था या फिर संवेदी प्रेरक अवस्था, संवेदी गामक चरण, इन्हीं नामों से जाना जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन तीन जो होगा बिल्कुल करेक्ट होगा। आते हैं सातवें प्रश्न की तरफ। रिया कक्षा पिकनिक तय करने हेतु ऋषभ से सहमत नहीं है। वह सोचती है कि बहुत से बहुत के अनुकूल सॉरी बहुमत के अनुकूल बनाने के लिए नियमों का संशोधन किया जा सकता है। यह सहपाठी विरोध पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन है विषमांग नैतिकता, संज्ञानात्मक अपरिपक्वता, प्रतिक्रिया या फिर सहयोग की नैतिकता। तो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है सहयोग की नैतिकता, ये यहाँ पे करेक्ट होगा। आते हैं आठवें प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सा स्टर्नबर्ग बुद्धि का त्रिस्तरीय सिद्धांत का एक रूप है? तो स्टर्नबर्ग ने बुद्धि का त्रिस्तरीय जो सिद्धांत दिया था उसके अनुसार उन्होंने बुद्धि के तीन रूप बताए थे। वे कौन कौन से थे? पहला था व्यवहारिक बुद्धि, दूसरा था सृजनात्मक बुद्धि और तीसरा था विश्लेषणात्मक बुद्धि। तो यहाँ पे कौन सा है? यहाँ पे व्यवहारिक बुद्धि ऑप्शन एक में है, तो ये यहाँ पे करेक्ट होगा। नौवां जो प्रश्न है, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया? यह प्रश्न तो आप सभी लोग जानते हैं, अल्फ्रेड बीने ने किया था। यहाँ पे जो ऑप्शन दो होगा बिल्कुल करेक्ट होगा। दसवें प्रश्न दसवें प्रश्न की तरफ आते हैं। ध्वनि संबंधी जागरूकता निम्नलिखित में से किस क्षमता से संबंधित है? तो ध्वनि संबंधी जो जागरूकता है, ध्वनि संरचना पर चिंतन करना एवं उनमें हेरफेर करना, इसी से संबंधित है। यानी कि यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है वही करेक्ट हो गया। आते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न की तरफ। कक्षा कक्ष में जेंडर या फिर लिंग विभेद शिक्षार्थियों के निष्पादन को प्रभावित नहीं करता है, शिक्षार्थियों के ह्रासोन्मुख प्रयासों तथा निष्पादन का कारण बन सकता है। तो यहाँ पे जो दूसरा ऑप्शन हमने पढ़ा ये बिल्कुल करेक्ट है। यदि आप कक्षा कक्ष में लिंग भेद करते हैं, पक्षपात, भेदभाव या फिर ये इनका जो होता है इन भावनाओं का उत्पन्न हो जाना, यह जो है कक्षा में हो सकता है। तो इसके कारण जो होता है, छात्रों में हीनता की भावना, न्यूनता की भावना, यह विकसित होने का डर हमेशा बना रहता है। इस कारण कक्षा कक्ष में जो जेंडर एवं लिंग विभेद है, शिक्षार्थियों के हासोन्मुख प्रयासों तथा निष्पादन का कारण बन सकता है। आते हैं बासठ नंबर प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सा सीखने की शैली का एक उदाहरण है? चाक्षुष, संग्रहण, तथ्यात्मक या फिर स्पर्श संबंधी। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है चाक्षुष, इसका जो अर्थ होता है कि जिसका ज्ञान, जिसकी समझ या फिर जिसका बोध जो है आंखों से हो। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है ये यहाँ पे करेक्ट होगा। यह जो है सीखने की शैली का एक उदाहरण है। तेरह नंबर जो प्रश्न है, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्र करता है और उन्हें पढ़ा पढ़ता है, उसके बाद योजना बनाता है और अपने अगले पाठ को शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समायोजित करता है। वह कर रहा है, क्या कर रहा है? सीखने का आकलन कर रहा है, सीखने के रूप में आकलन कर रहा है, सीखने के लिए आकलन कर रहा है या फिर सीखने के समय आकलन कर रहा है। तो वह क्यों आकलन कर रहा है? सीखने के लिए आकलन कर रहा है। यहाँ पे जो ऑप्शन तीन होगा करेक्ट होगा। आते हैं चौदह नंबर प्रश्न की तरफ। वे शिक्षक जो विद्यालय आधारित आकलन के अंतर्गत कार्य करते हैं, तो विद्यालय आधारित आकलन के अंतर्गत जो कार्य करते हैं उनके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। उन पर अधिक कार्य का बोझ रहता है क्योंकि उन्हें सोमवार की अपेक्षा सॉरी सोमवार की परीक्षा सहित अक्सर परीक्षा लेनी पड़ती है। दूसरा ऑप्शन है, उन्हें प्रत्येक शिक्षार्थी को प्रत्येक विषय में परियोजना कार्य देना पड़ता है। तीसरा ऑप्शन है, शिक्षार्थियों के मूल्यों और अभिवृत्तियों का आकलन करने के लिए रोजाना उनका सूक्ष्म अवलोकन करते हैं, या फिर चौथा, व्यवस्था के लिए स्वामित्व की भावना रखते हैं। तो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन होगा ये यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला जो प्रश्न है, ग्रेड अंकों से अलग है कैसे, यही यहाँ पे बताना है। यह प्रश्न निम्न में से किस प्रकार के प्रश्नों से संबंध रखता है? अपसारी, विश्लेषणात्मक, मुक्त अंत या फिर समस्या समाधान। तो ग्रेड अंकों से कैसे अलग है? यह जो प्रश्न है विश्लेषणात्मक होगा, यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन होगा दो करेक्ट होगा। ग्रेड होता क्या है? ग्रेड दो जो होता है कक्षा में छात्रों की स्थिति बताता है, जबकि जो अंक होते हैं छात्र को छात्र कितना पढ़ा है ये बताता है। मतलब जो अंक होते हैं छात्र को अनुचित साधनों का प्रयोग करने के लिए, रट कर चीज़ों को याद करने के लिए, इन चीज़ों के लिए प्रोत्साहित करते हैं। ओके, आते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
छात्राएँ गणित के सवाल अच्छे से सीखती हैं, लेकिन उन्हें तब कठिनाई आती है जब उनसे तर्क के बारे में पूछा जाता है। अपनी उम्र के लड़कों की तरह गणित में अच्छी हैं। और तीसरा ऑप्शन है अपनी उम्र के लड़कों की तुलना में अस्थानिक अवधारणाओं में कम कुशलतापूर्ण निष्पादन करती हैं। और चौथा ऑप्शन है भाषिक और संगीत संबंधी अधिक क्षमताएँ रखती हैं। तो देखिए, जब हम बात करते हैं बाल मनोविज्ञान की तो वहाँ पे हमें लैंगिक पूर्वाग्रह, इनका ये जो होती हैं इनको हम एक दोष मानते हैं। लैंगिक पूर्वाग्रह का यहाँ पे कोई स्थान नहीं है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन करेक्ट होगा कि अपनी उम्र में लड़कों की तरह गणित में अच्छी होती हैं, ये यहाँ पे करेक्ट है। आते हैं सत्रह नंबर प्रश्न की तरफ। सत्रह नंबर प्रश्न पे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, और वीडियो यदि पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब क्यों नहीं किया है कर लीजिए। आते हैं सत्रह नंबर प्रश्न की तरफ। शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना और अक्सर चाक्षुष, चाक्षुष स्मृति का ह्रास से संबंधित है। चाक्षुष का अर्थ मैंने अभी बता दिया, और यहाँ पे मैंने ये भी बताया था कि आपको जो दस विकार मैंने बताए हैं वो ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए या फिर कहीं से इसे पढ़ लीजिए जो अधिगम संबंधित दस विकार है। हर साल लगभग एक प्रश्न आता ही है। तो यहाँ पे जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पढ़ने की कठिनाई का अनुभव किया जा रहा है, इसलिए यह कौन सा, कौन सा होगा, कौन सा विकार होगा? तो पढ़ने संबंधी विकार या फिर पठन संबंधी विकार इसी को कहते हैं। यह होता है डिसलेक्सिया। ओके, और भी विकारों को मैं बता देता हूँ यहाँ से। डिस्कैलकुलिया जो होता है गणित संबंधी विकार होता है, डिस्ग्राफिया जो होता है लिखने संबंधी विकार होता है, और डिस्प्राक्सिया जो होता है ये लेखन और चित्रांकन, इन दोनों से संबंधित विकार होता है। ठीक है, अगला जो प्रश्न है, सभी के लिए विद्यालयों में सभी की शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार का वाक्य हो सकती है? तो यह मैंने अभी बताया था अगले ही पिछले ही वीडियो में। एनसीएफ 2005 के तहत समावेशी शिक्षा की अवधारणा दी गई थी और उसके अंतर्गत सभी के लिए विद्यालयों में सभी की शिक्षा इसका प्रावधान किया गया था। तो यहाँ पे जो यह वाक्य है, प्रचार वाक्य है, यह समावेशी शिक्षा का ही हो सकता है। आते हैं 19 नंबर प्रश्न की तरफ। प्रभावपूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन किसके साथ संबंधित तत्व है? प्रतिभा, गुण, अपसारी चिंतन या फिर त्वरण। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन जो है सही होगा? तो यहाँ पे जो ऑप्शन सही है अपसारी चिंतन वो है। ओके, बीस नंबर प्रश्न है, प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को इससे जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है। तो जो प्रतिभाशाली विद्यार्थी होते हैं उनके लिए चार ऑप्शन दिया गया, स्मरण, समझ और सर्जन या फिर विश्लेषण। सॉरी, यहाँ पे सृजन नहीं होगा, सृजन होगा। तो यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है यही करेक्ट है। प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को सृजन से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है, जिससे उनका जो है सृजनात्मकता का अधिक से अधिक उपयोग किया जा सके। तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही होगा। आते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न की तरफ। गणित में अधिगम निर्योग्यता का आकलन निम्न में से किस परीक्षण द्वारा सर्वाधिक उचित तरीके से किया जा सकता है? अभिक्षमता परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण, स्क्रीनिंग परीक्षण या फिर उपलब्धि परीक्षण। यदि हम बात कर रहे हैं अधिगम निर्योग्यता की, तो वो गणित में हो, हिंदी में हो या फिर किसी में हो, यदि उनका आकलन करना है तो हमें निदानात्मक परीक्षण की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दो है ये यहाँ पे करेक्ट होगा। आते हैं बाईस नंबर प्रश्न की तरफ। सिद्धांत चित्र किनके द्वारा नवीन अवधारणाओं की समझ बढ़ाते हैं? विषय क्षेत्रों के बीच ज्ञान के स्थानांतरण, विशिष्ट विवरण पर एकाग्रता केंद्रित करने से, या फिर अध्ययन के लिए शैक्षणिक विषय वस्तु की प्राथमिकता तय करने, और जो चौथा ऑप्शन है तर्कपूर्ण ढंग से सूचनाओं को व्यवस्थित करने की योग्यता करने। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है ये आप हमें बताइए। तो मैं बता देता हूँ, यहाँ पे जो ऑप्शन सही है सिद्धांत चित्र अध्ययन के लिए शैक्षणिक विषय वस्तु की प्राथमिकता तय करने के द्वारा नवीन अवधारणाओं की समझ को बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अब आते हैं अल्बर्ट बंडूरा के <clears throat> Albert Bandura पे। तो अल्बर्ट बंडूरा ने सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया था। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इस सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही है। तो कौन सा सही है? खेल अनिवार्य है और उसे विद्यालय में प्राथमिकता दी जानी चाहिए, ये सही है। या फिर बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण मॉडलिंग एक मुख्य तरीका है, या फिर अनसुलझा संकट बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है, या फिर चौथा ऑप्शन है संज्ञानात्मक विकास सामाजिक विकास से स्वतंत्र है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है? तो जो अल्बर्ट बंडूरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत था उसके अनुसार बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण एक मुख्य तरीका है, ये यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है निगमना सॉरी निगमनात्मक तर्कणा में शामिल है। तो पहले सब याद कीजिए कि निगमा निगमनात्मक जो विधि होती है वो कौन सी होती है। उसमें जो होता है सामान्य से विशिष्ट की ओर चला जाता है। तो यहाँ सामान्य से विशिष्ट की ओर, जी हाँ, तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो भी सामान्य से विशिष्ट की ओर ही होगा। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है वही करेक्ट हो जाएगा, हमें ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है ही नहीं।
आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक बच्चे एक अवधारणा को सीख, सॉरी, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। यह विचार किसके द्वारा दिया गया? तो यह विचार जो दिया गया था, चार मनोवैज्ञानिकों के नाम दिए गए हैं, उनमें से जिसके द्वारा दिया गया था वो थे एल थॉर्नडाइक। छब्बीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा कौशल संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है? संवेगात्मक बुद्धि की बात कर रहे हैं तो याद करना जी नहीं, ये नहीं होगा, ये तो सीधे मानसिक बुद्धि से है। और गतिक ये भी नहीं होगा, विचार करना ये भी नहीं होगा। यहाँ पे जो समानुभूति देना है, सहानुभूति देना है, ये यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा, ये संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है। याद करना मैंने बता दिया मानसिक बुद्धि जी नहीं, ये संज्ञानात्मक बुद्धि से, सॉरी गलती हो गई थी। आते हैं सत्ताईस नंबर प्रश्न की तरफ। एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित करता है और व्यवहार परक प्रतिक्रिया के लिए बाध्य करता है एवं प्रतिक्रिया को विशिष्ट दिशा उपलब्ध कराता है, क्या हो सकता है? अभिप्रेरण, अध्यवसाय, संवेग या फिर वचनबद्धता। तो अभिप्रेरण आप लोग सभी जानते हैं कि एक आंतरिक बल होता है जो व्यक्ति को प्रोत्साहित करता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन एक है वो करेक्ट होगा। आते हैं अट्ठाईस नंबर प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सी शब्दावली प्रायः अभिप्रेरणा के साथ अंतः बदलाव के साथ इस्तेमाल की जाती है? तो ये मैंने प्रश्न पहले भी बताया था कि अभिप्रेरणा के साथ अंतः बदलाव के जो शब्द प्रयोग किया जाता है वो होता है आवश्यकता, क्योंकि आवश्यकता होने पर जो होता है व्यक्ति आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होता है। तो यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। आते हैं उनतीस नंबर प्रश्न की तरफ। एक खाली स्थान है, उसके बाद पूछ रहा है प्रेरणाएं अनुभूतियों के संतुष्टिकरण की अवस्थाओं तक पहुंचने और व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राप्त करने की आवश्यकता को संबोधित करती है। तो यहाँ पे खाली स्थान में कौन सा शब्द आएगा यही हमसे पूछा जा रहा है। प्रभावी, दूसरा ऑप्शन है भावात्मक, तीसरा ऑप्शन है संरक्षण उन्मुखी और चौथा ऑप्शन है सुरक्षा उन्मुखी। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे जो ऑप्शन सही है वो है भावात्मक। ओके, भावात्मक प्रेरणाएं जो होती हैं व्यक्ति की भावनाओं से संबंधित होती हैं और व्यक्ति को उसका लक्ष्य प्राप्त करने के लिए अभिप्रेरित करती हैं। आते हैं इस सेशन के लास्ट प्रश्न की तरफ, जो तीस नंबर प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक प्रकार से प्रभावित करता है? अनुत्तीर्ण हो जाने का भय, सहपाठियों से प्रतियोगिता, अर्थपूर्ण संबंध या फिर माता-पिता की ओर से दबाव। तो जो सकारात्मक कारक होगा यहाँ पे होगा अर्थपूर्ण संबंध। ओके, तो ये थे आज के तीस प्रश्न। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मैं जल्द ही नए वीडियो लेके आऊँगा, आप चिंता मत कीजिए। आप लोग लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर सोशल साइंस का वीडियो डालिए, संस्कृत का वीडियो डालिए, अंग्रेजी का वीडियो डालिए। जी मैं बारी बारी से सारे वीडियो लेके आ रहा हूँ और जितनी जल्दी संभव है मैं उतनी जल्दी अब लेके आऊँगा। बीच में थोड़ी सी व्यस्तता थी, कुछ डिवाइस प्रॉब्लम थी, इस कारण वीडियो कम आया है, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा और मैं आगे वीडियो जल्दी जल्दी अपलोड करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।